हेलो बच्चों, आज concept of the day series में एक नया टॉपिक है जो अंडरस्टैंडिंग लेवल पे बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। मैं अस्थाना सर, आपका Botany टीचर, इस अमेजिंग एजुकेशनल प्लेटफॉर्म PW पे आप सबका स्वागत करता हूं। और आज के लेक्चर पे थोड़ा समझने की कोशिश करते हैं, क्योंकि इंटायर प्लांट फिजियोलॉजी ये बेस्ड है water potential पे। Water potential होता क्या है, मैं तो आपको एक ब्रीफ कर देता हूं, then will go into the topic in very deep. So पहली चीज मैं ये आपको बता देता हूं कि water potential मतलब क्या। वाटर के अंदर जो पोटेंशियल है, जो उसकी काइनेटिक एनर्जी है, या फिर मैं बोलूँ कि उसकी जो फ्री एनर्जी है, वो उस एनर्जी से वो मूव करता है। तो उस एनर्जी को हम केमिकल पोटेंशियल और एक पर्टिकुलर कंसंट्रेशन से हम डिवाइड करके वो वैल्यू निकालते हैं। तो ये केमिकल पोटेंशियल पर मोल तो आप बोल सकते हो, ठीक। तो जितना ज़्यादा वाटर प्योर होगा उतना कम हिंड्रेंस होगा, उसकी फ्री एनर्जी, उसकी एंट्रोपी उतनी ज़्यादा होगी। जैसे आपने कोई सल्यूट या फिर इम्प्योरिटी उसके अंदर ऐड किया तो क्या होगा, वाटर मॉलिक्यूल बाउंड फॉर्म में रहेगा। बेसिकली जो मूवमेंट हो रहा है, जो एनर्जी हो रही है ना बेटा, वो फ्री वाटर मॉलिक्यूल की वजह से हो रही है। तो जितना ज़्यादा वाटर का कंपोनेंट या पार्ट फ्री होगा उतनी ज़्यादा उसका water potential होगा। जितना ज़्यादा वाटर बाउंड फॉर्म में होगा वो पोटेंशियल एनर्जी उसकी कम हो जाएगी, वो water potential उसका कम हो जाएगा, ठीक है। तो जो फ्री वाटर हैं वो हमेशा मूव करेंगे, they have some energy, और जो बाउंड वाटर है उनके पास एनर्जी नहीं है। एक मोटे मोटे शब्दों में आप ये समझने की कोशिश कर लो, ठीक है। और water potential हमने प्योर वाटर का एज ए कन्वेंशन जीरो लिया हुआ है, मतलब जब आप सल्यूट ऐड करोगे तो water potential निगेटिव होता जाएगा। ये आपको समझना है। इसका यूज कहाँ कर सकते हो, वाटर ट्रांसपोर्ट में, मिनरल ट्रांसपोर्ट में, या फिर वाटर एसेंट ऑफ सैप में, या फिर ट्रांसपिरेशन में, या फिर एक सेल से दूसरे सेल का जो प्लांट वाटर का ट्रांसपोर्ट होता है वहां पे, और हर एक जगह पे इसका यूज बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। चलो आज का टॉपिक शुरू करते हैं। सो water potential मैंने आपको समझा दिया। What exactly is this and किसने ढूंढा था, तो it was Slater और टेलर 1960 में। और पहले इसका नाम था डीपीडी, बट डिफरेंस क्या होता है डीपीडी और water potential में? डीपीडी का साइन पॉजिटिव होता है, जितना ज़्यादा तुम सल्यूट डालोगे डीपीडी उतना पॉजिटिव होगा। Water potential जितना ज़्यादा सल्यूट डालोगे उसके अंदर उतना निगेटिव होता जाएगा। बस एक ही डिफरेंस है, DPD and water potential is same except that their sign. Sign अगर चेंज होगा तो अगर water potential, जैसे मैंने बोला कि उसके अंदर अगर कोई इन कोई सॉल्युबल थिंग है, क्या सॉल्यूट है या फिर इम्प्योरिटीज हैं, so that is always going to be negative, whereas अगर डीपीडी में अगर सॉल्यूट है तो वो पॉजिटिव होगा, ठीक है। उसकी स्ट्रेंथ हम पॉजिटिव और निगेटिव के टर्म्स में समझने की कोशिश करेंगे, ठीक है। तो बेस्ट वे क्या है कि spontaneous movement of the water, मतलब जो वाटर उसकी फ्री एनर्जी, थर्मोडायनेमिक्स में ये कॉन्सेप्ट तुमने सुना होगा, free energy, delta G value, है ना, वो तुम्हें समझने की कोशिश करनी है, ठीक है। तो वाटर जब भी मूव करेगा तो जहां पे उसकी फ्री एनर्जी ज्यादा होगी वहां से जहां उसकी फ्री एनर्जी कम होगी, मतलब हाई फ्री एनर्जी का मतलब कि जो value less negative to more negative है ना। अगर water potential के टर्म में बात करें, कैसे थोड़ी देर में समझने की कोशिश फिर से करते हैं, मैं इसके टर्म में बता रहा हूँ। जैसे फ्री एनर्जी ज़्यादा है तो उसकी वैल्यू लेस नेगेटिव होगी, क्योंकि ऐसा हो नहीं सकता कि जो नेचुरल वाटर जो भी है वो इम्प्योरिटी फ्री हो। इम्प्योरिटी का मतलब जो मिनरल्स वगैरह डिजोल्व हैं उसके अंदर, वो इम्पीड करते हैं वाटर के मूवमेंट को, ठीक। चलो आगे समझने की कोशिश करते हैं। It is a measure of the potential energy या फिर kinetic energy of the water, ठीक है। अब the difference in the potential energy between a given water sample and pure water, ठीक है, at atmospheric pressure and ambient temperature, मतलब ये दो फैक्टर भी उसको इन्फ्लुएंस करेंगे, ठीक है। और इन्फ्लुएंस किससे किससे होगा? सल्यूट कंसंट्रेशन से होगा, प्रेशर से होगा, ग्रेविटी से होगा और कुछ मैट्रिक्स इफेक्ट हैं उससे होगा। तो ये तीन चार फैक्टर हैं जो उसको अफेक्ट करेंगे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। Plants are phenomenal hydraulic engine, क्योंकि पानी एक जगह से दूसरी जगह पे प्लांट के अंदर मूव करता रहता है और they follow some laws of the basic physics, ठीक है। और कभी-कभी प्लांट की हाइट इतनी भी हो सकती है, जैसे सिकोया प्लांट तुम्हें पता होगा, इट इज ए जिम्नोस्पर्म, ठीक है, उसकी हाइट 116 मीटर तक है। तो ग्राउंड से उतना ऊपर पहुंचाना पानी, ये भी एक कोई स्पेसिफिक इंजीनियर ही कर सकता है, ठीक है। सो water potential का यूज क्या क्या है और कहाँ पे, कहाँ पे मैंने पहले ही बताया। तो ये it is energy of the water per unit volume, ये तुम्हें ध्यान में रखना है। और इसको दिखाते किससे हैं? शाई से। यूजुअली हम शाई डब्ल्यू बोलते हैं, ठीक है, ग्रीक लेटर है और ये बहुत क्रिटिकल है फोटोसिंथेसिस में, वाटर ट्रांसपोर्ट में, ट्रांसपिरेशन में, तो ये तुम्हें बहुत आसानी से समझ में आएगा। So free energy water unit per unit volume, तो joule per metre cube is the unit. हमें ज़्यादा फिजिक्स नहीं लगानी है इसमें, we have to understand this on the physiological level. So इसके कितने कंपोनेंट हो सकते हैं, तो एक है सल्यूट और ऑस्मोटिक पोटेंशियल जो इंपीड करेगा फ्री वाटर मूवमेंट को, एक प्रेशर जो हेल्प करेगा, अगर प्रेशर बाहर से लगाते हो तो मूवमेंट ज़्यादा होगा, मैट्रिक्स पोटेंशियल और ग्रेविटेशनल पोटेंशियल ये ज़्यादा हम यूज नहीं करते हैं प्लांट में, इसको, इसकी वैल्यू बहुत कम होती है, तो इसको हम नेग्लिजिबल मान के इसको हम जीरो मान सकते हैं और हटा सकते हैं अपने फॉर्मूले से, ताकि हमारी अंडरस्टैंडिंग और अच्छी हो जाए। ठीक है, तो हम इसको अगर इन दोनों को अगर हम हटा देते हैं, वी रिमूव देम ऑफ, तो, तो साई डब्ल्यू क्या आएगा, it is psi S plus psi P. ये तुम्हें याद रखना है। ठीक है, क्यों इन दोनों के वैल्यू मैट्रिक्स पोटेंशियल और ग्रेविटेशनल की बहुत कम है, इसलिए इसको हम नेग्लिजिबल मान सकते हैं। So in case of plant cell, M and G usually disregarded, क्योंकि ये सिग्निफिकेंट नहीं है, जैसा मैंने तुमको बताया। ठीक है, इनकी वैल्यूज बहुत कम है। तो रियल फॉर्मूला जो निकल के आया वो ये है। तुम्हारे नीट में और सीईटी में भी इस पे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अब सल्यूट पोटेंशियल क्या है, पहले ये समझने की कोशिश करते हैं। It is defined as the amount by which water potential is reduced, जिससे कम होगा in the presence of the solute. क्यों होगा? Due to the concentration of the dissolve solute. जितना ज्यादा सल्यूट होगा उतना ज्यादा साई एस होगा, और साई एस की वैल्यू हमेशा निगेटिव होती है। ठीक है, क्योंकि जितना ज्यादा सल्यूट ऐड करोगे प्योर वाटर में, फ्री वाटर मॉलिक्यूल उतने कम बचेंगे, बाउंड वाटर मॉलिक्यूल ज्यादा बचेंगे, तो वाटर का जो मूवमेंट होगा वो इंपीड होगा, उसका पोटेंशियल एनर्जी जो होगी वो कम हो जाएगी, उसका जो मूवमेंट जो फ्री एनर्जी होगी वो कम हो जाएगी। ठीक है, क्लियर है ये बात? ये हमेशा इसकी वैल्यू जो होती है वो निगेटिव होती है, ये याद रखना है तुमको। और इसको हम बार्स में या प्रेशर की यूनिट है तो दिखाते हैं, और निगेटिव साइन से हम इसको यूज करते हैं, है ना।
प्रेशर पोटेंशियल, अब ये हाइड्रोस्टैटिक प्रेशर है, ठीक है, by effect on the energy components increases, ये तुम्हें ध्यान में रखना है, ये हमेशा पॉजिटिव होता है और इंक्रीज करता है water potential को, क्योंकि ये फोर्स तुम बाहर से अप्लाई कर रहे हो, इस फोर्स की वजह से पोटेंशियल एनर्जी तुम वाटर की बढ़ाओगे, ठीक है। For example plant cell wall is elastic, it exerts a pressure on the cellular content, ठीक है। Result the inward wall pressure, hydrostatic pressure is developed in the vacuole, it is termed as the turgor pressure, ठीक है। और ये हमेशा या फिर ज्यादातर केसेस में पॉजिटिव होता है and operates in the plant cell as well as the wall pressure and turgor pressure, ठीक है। और इसका जो मैग्नीट्यूड होता है वो नॉर्मली कैलकुलेटेड है फिजियोलॉजिकल लेवल पे प्लस फाइव बार से प्लस फिफ्टीन बार के बीच में वेरी करता है। मतलब अगर ये ज़्यादा है और हम आ, प्रेशर पोटेंशियल अगर ज़्यादा है और हम सल्यूट पोटेंशियल को अगर हम कांस्टेंट मान रहे हैं तो ये साई डब्ल्यू की जो वैल्यू है वो पॉजिटिव की तरफ ले जाएगा। इसका सीधा सीधा मतलब ये हुआ, ठीक है। मैट्रिक्स पोटेंशियल मैंने बोला कि इसका कुछ ज़्यादा रोल नहीं है, ठीक है, due to binding of the water to the cell and cytoplasm, जो उनके मैट्रिक्स में वाटर मॉलिक्यूल कुछ बाइंड करते हैं उसकी वजह से जो इम्पीड होती है मूवमेंट, तो ये नियरली नेग्लिजिबल होता है, इसलिए इसको हम कंसीडर नहीं करते हैं, ठीक है। और कुछ सब्सटेंसेज होते हैं जिनकी एफिनिटी होती है वाटर से, तो उससे बाइंड कर लेते हैं, ठीक है। So it is always a negative value, क्योंकि ये वाटर मूवमेंट को इम्पीड करेंगे। जो भी वाटर के मूवमेंट को या पोटेंशियल को इम्पीड करेगा, कम करेगा, घटाएगा, वो हमेशा निगेटिव वैल्यू एग्जर्ट करेगा। ऐसे ग्रेविटेशनल पोटेंशियल, इसका मतलब the force of the gravity act on the soil water, it does on all other bodies. इसकी वैल्यू भी जो होता है हम नेग्लिजिबल मानते हैं, क्योंकि ये भी वैल्यू निगेटिव होती है लेकिन वैल्यू बहुत कम होती है, ठीक है। और ये इक्वली सारे मॉलिक्यूल पे लगती तो इसको हम छोड़ सकते हैं। अब एक एग्जांपल्स में समझाने की कोशिश करता हूं तुमको। देखो ये डायग्राम पहले अच्छे से देख लो, एग्जैक्टली इसमें क्या हो रहा है। ये प्योर वाटर है, ठीक है। अब प्योर वाटर है तो इसका psi P zero, psi S zero, तो क्या होगा, साई डब्ल्यू जो होगा वो भी तुम्हारा जीरो होगा।
क्योंकि कोई भी कोई भी फोर्स नहीं लग रहा है इसके ऊपर। अब आ जाते हैं, क्योंकि बाहर से कोई प्रेशर तुम नहीं लगा रहे हो और सल्यूट भी नहीं है, ठीक। अब दूसरा आता है कि सुक्रोज का हमने पानी ले लिया, we take water and dissolve some amount of the sucrose to bring the value 0.1 molar. 0.1 molar sucrose में क्या होगा कि सल्यूट आ गया, तो मतलब ये वैल्यू तो जीरो रहने की, प्रेशर तुम लगा नहीं रहे हो, ठीक। सल्यूट की वैल्यू माइनस में आ गई, minus point two four four M P है, ये कैलकुलेटेड वैल्यू है। तो तुम्हारे साई डब्ल्यू की जो वैल्यू आई ये निगेटिव में आ गई, ये मतलब अगर जो वैल्यू है साई एस की वही साई डब्ल्यू हो गई या तुमने प्रेशर कांस्टेंट रखा हुआ है। क्लियर ये बात? एक और एग्जांपल ले लेते हैं। यहाँ पे हमने फ्लैसिड सेल थी, ड्रॉप इनटू एक फ्लैसिड सेल लिया। फ्लैसिड सेल का मतलब इसमें पानी कम है, ठीक है, उसको तुमने शुगर सोल्यूशन में ड्रॉप कर दिया, ठीक है। तो क्या होगा, इसका जो इनिशियल क्या था, ये जीरो था, सल्यूट कुछ था वैल्यू साई डब्ल्यू इतनी थी। अब तुमने इसमें ऐड कर दिया, सोल्यूशन वाले में डाल दिया, तो क्या हुआ, साई डब्ल्यू की जो वैल्यू थी ये थी, सल्यूट की वैल्यू इतनी थी, और प्रेशर जो हुआ इतना क्रिएट हो गया, ठीक, क्योंकि तुमको पता था कि साई एस कितना है, साई डब्ल्यू कितना है, ठीक। अब ये सल्यूट डाला हुआ तुमने तो तुमको साई एस की कुछ वैल्यू पता है, ठीक। अब इस सेल को डाला तो प्रेशर लगा, उस प्रेशर से पानी अंदर जाएगा, मतलब ये हाइपोटोनिक सोल्यूशन में रखा था तुमने। अब दूसरा देखो, अगर तुमने सुक्रोज का कॉन्सेंट्रेशन बढ़ा दिया तो क्या होगा, ये प्रेशर तुमने ऑलरेडी यहाँ पे कैलकुलेट किया हुआ था पिछले में, सेम सेल है तुम्हारी। अब सल्यूट का कॉन्सेंट्रेशन तुमने बढ़ाया हुआ है यहाँ पे, ये प्रीवियस केस है। अब देखो क्या होगा, ये वैल्यू साई डब्ल्यू की माइनस सेवन थ्री टू, ये भी माइनस सेवन थ्री टू, और साई पी जो होगी ये दोनों वैल्यू बराबर हो गई। क्यों? क्योंकि ये तुम्हारा जो सोल्यूशन था वो पॉइंट थ्री मोलर था, ठीक है, और इसकी जो साई एस वैल्यू थी इतनी थी, तो यहाँ पे क्या होगा, दोनों बराबर हो गया जब साई एस और साई डब्ल्यू, तो साई पी तुम्हारा जीरो हो गया। So this helps in the transport part, ठीक है। सिमिलरली अगर प्रेशर तुम बाहर से अप्लाई करते हो, that also change the value. यहाँ पे देखो, अगर तुमने ध्यान से देखो इनिशियल स्टेट में ये सारा इक्वेशन था हमारे पास, लेकिन अगर तुमने सोल्यूशन लिया पॉइंट वन मोलर का और प्रेशर अप्लाई किया, और तो क्या होगा, अगर प्रेशर तुमने डबल किया तो वैल्यू जो होगी ये साई पी बढ़ गया, ये बढ़ेगा तो मतलब साई डब्ल्यू से तुमने माइनस किया साई एस, तो तुमको प्रेशर पोटेंशियल की वैल्यू पता चल गई। सेल को तुमने दबाया यहाँ पे, तो जिसकी वजह से क्या होगा कि प्रेशर में आके पानी बाहर निकलेगा।
ठीक है, तो बेसिकली का क्या तुमको इंफॉर्मेशन मिली कि this is the water potential और this is the, the entire equation that I told you in the beginning, ये यहाँ से है। अब वाटर का मूवमेंट अगर तुम्हें देखना है तो हमेशा लेस नेगेटिव से, जो वो, अगर तुम देखोगे दो कंडीशन होगी तो हमेशा पानी किधर से मूव करेगा, लेस नेगेटिव से मोर नेगेटिव। जैसे मान लेते हैं एक ये कोई सेल ए है, ठीक है, ये सेल ए मान लेते हैं, इसका साई डब्ल्यू ले लेते हैं लेट से माइनस पॉइंट फाइव, और सेल बी ले लेते हैं, ठीक है, इसका साई डब्ल्यू ले लेते हैं लेट से माइनस वन बार या मेगापास्कल, जो भी तुम्हें यूज करना है। तो क्या होगा, वाटर का मूवमेंट किधर से किधर होगा, ए टू बी होगा। क्यों होगा कि जो लेस नेगेटिव है उसमें फ्री वाटर मॉलिक्यूल ज्यादा है, है ना। अगर साई डब्ल्यू की वैल्यू ज्यादा है, ठीक, तो क्या होगा, फ्री वाटर मॉलिक्यूल ज्यादा होंगे, मतलब इनकी फ्री एनर्जी भी ज्यादा होगी, तो हेंस मूवमेंट ये करना शुरू करेंगे यहाँ से यहाँ की तरफ। तो ये तुम्हें ध्यान में रखना है कि less negative to more negative water का मूवमेंट हमेशा होगा। सो वाटर मूवमेंट इज कैसे होगा, less negative to more negative, less negative to more negative psi W, ये डायरेक्शन होगा वाटर मूवमेंट पे। ये कॉन्सेप्ट तुम्हें हर जगह अप्लाई करना है। ऐसे अगर तुम डीपीडी का देखोगे तो ज़्यादा पॉजिटिव से लेस पॉजिटिव की तरफ, ठीक, ज़्यादा पॉजिटिव होगा तो उसको पानी की ज़रूरत ज़्यादा है, और लेस अगर है पॉजिटिव है तो पानी की ज़रूरत कम है, जीरो है तो पानी की ज़रूरत नहीं है, इक्विलिब्रियम में है। तो ये कॉन्सेप्ट को तुम हर जगह अप्लाई कर सकते हो। जैसे ट्रांसपिरेशन में क्या होता है कि वाटर जो होता है, स्पेशली जो वेपर्स फॉर्म होते हैं लीफ सरफेस से, वो बाहर की तरफ जाते हैं। कितना जाएँगे कितना निकलेगा, विंडी डेज होगा तो ज़्यादा जाएगा। मतलब क्या हुआ कि बाहर जितना ज़्यादा मॉइस्चर कंटेंट कम होगा उतना ज़्यादा पानी बाहर से जाएगा। अगर हवा चल रही है, मान लो दो चीज़ हैं, दो अगर जगह है मान लो, दोनों में ह्यूमिडिटी बराबर है, एक जगह विंडी है जहाँ पे हवा ज़्यादा चल रही है, दूसरी जगह पे हवा नहीं चल रही है, तो हवा चलने से क्या होगा कि मॉइस्चर को वो हटाएगी, जिससे वो water potential ज़्यादा निगेटिव हो जाएगा, तो वहाँ पे रेट ऑफ ट्रांसपिरेशन हमेशा ज़्यादा होगा कंपेयर टू वहाँ का जहाँ पे विंड नहीं है। मान लो वाटर पोटें-, अ, ह्यूमिडिटी बहुत ज़्यादा है, मतलब बाहर से सेल के अंदर, मतलब लीफ के अंदर जो सेल्स हैं उससे ज़्यादा बाहर ह्यूमिडिटी है, तो ट्रांसपिरेशन इम्पीड होगा। तो ये भी water potential पे बेस्ड कॉन्सेप्ट है जो तुम समझ सकते हो। और इंटरसेलुलर लेवल पे मूवमेंट कैसे होगा वो भी तुम water potential से डिसाइड कर सकते हो, ठीक है। सो water potential जैसे मैंने तुमको बताया, इन दोनों का समेशन है किसका, साई एस का और साई पी का। साई एस इज निगेटिव और psi P is going to be positive, ठीक है। तो if the two adjacent cell of the different water potential, water will move from the cell having higher water potential to the cell having lower water potential. मतलब किस टर्म में, निगेटिव टर्म में, है ना। अगर मान लो कोई लेस निगेटिव है, उसका मतलब हुआ कि उसके अंदर सल्यूट कम है, वहां से पानी निकल के दूसरे में जाएगा। तो ये जो तुम्हें समझना है ये निगेटिव टर्म में है, नहीं तो कंफ्यूज हो जाओगे, है ना। जैसे एक और सिंपल तरीके से मैं तुमको समझा देता हूँ। गैस इक्वेशन है PV is equal to nRT, है ना। P is equal to N by V into R T, ये N is number of the mole, ये कंसंट्रेशन लिख सकते हैं। तो P is equal to C R T, C is concentration. अगर ये दोनों कांस्टेंट है, we keep both this two constant, ठीक। P, P pressure है, इसको हम ऑस्मोटिक प्रेशर भी बोल सकते हैं। This is directly concentration to the C, मतलब सल्यूट कंसंट्रेशन। मतलब क्या हुआ, ऑस्मोटिक पोटेंशियल जो भी होगा, एक कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी है, सो ऑस्मोटिक पोटेंशियल जब भी ज्यादा होगा जब सल्यूट ज्यादा होंगे। तो what is osmotic potential? ये ऐसा पोटेंशियल है या फिर ऐसा प्रेशर है जो ऑस्मोसिस को प्रिवेंट करने में लगाया जाता है। So this is a pressure exerted by the solute on the membrane of the cell to prevent the osmosis. तुम तो ऐसे भी समझ सकते हो, ऑस्मोटिक पोटेंशियल ज्यादा है तो वाटर का मूवमेंट कम होगा। क्लियर है? सो, अगर मान लो ऑस्मोटिक ओपी ज्यादा है तो तुम्हारा जो वाटर का मूवमेंट है वो कम होगा। क्यों कम होगा? क्योंकि वो फ्री वाटर होंगे, वो कम होंगे, ठीक। तो ये कॉन्सेप्ट तुम्हें ध्यान में रखना है। यहाँ पे एक सिंपल सेम चीज जो मैंने बताई, मान लो ये प्योर वाटर है in this diagram before I end up, तो क्या किया हमने, ये यूट्यूब है तुम्हारा, यूट्यूब नहीं जिसपे तुम देख रहे हो, ये एक यूट्यूब है, मान लो एक नली जैसा बना लिया हमने, ठीक। यहाँ पे हमने एक मेम्ब्रेन का यूज कर लिया, You can see here, ठीक है। अब इस साइड में हमने सल्यूट डाल दिया और इस साइड में फ्री वाटर मॉलिक्यूल है, तो क्या होगा, यहाँ का जो water potential होगा वो लेस नेगेटिव होगा, क्योंकि यहाँ पे सल्यूट नहीं है, तो वाटर इधर की तरफ मूव करेगा तो ये वाला लेवल बढ़ेगा। अब सपोज तुमने प्रेशर अप्लाई किया, तो प्रेशर जब अप्लाई करोगे तो ये ऊपर की तरफ बढ़ेगा, है ना। अगर निगेटिव प्रेशर आया, मतलब उल्टे साइड से प्रेशर आ रहा है, तो ये इधर की तरफ ऊपर जाएगा। तो ये बेसिक कॉन्सेप्ट जो मैंने तुमको समझाया उसका एक समअप है, ठीक। यहाँ पर अगर सल्यूट डाला तो तुमने राइट साइड लोअर, ये causing the water to move to the right side, जैसे मैंने तुमको बताया कि सल्यूट डाला, साई एस बढ़ा, साई एस बढ़ा तो water potential ज्यादा निगेटिव हुआ, और हमेशा less negative to more negative move करेगा। इसका उल्टा तुम डीपीडी के बारे में भी समझ सकते हो। होपफुली यू एंजॉय दिस, और ये तुम्हारा कॉन्सेप्ट मैंने क्लियर कर दिया होगा। जो भी तुम्हारा कंफ्यूजन है या फिर जो भी तुम्हें अच्छा लगा तुम कमेंट बॉक्स में बता सकते हो। So thank you very much from this amazing educational platform of the PW। मैं अस्थाना सर, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में जल्दी ही। Thank you very much.